नेक्स्ट क्वेश्चन है, a shopkeeper sell a watch for 575 rupees and makes a profit of 15%. He sell a different watch at a loss of 10%. Overall he neither gain nor loss. What is the cost price of second watch? देखिए shopkeeper ने फर्स्ट watch कितने पे बेची, 575, ठीक है, यानी 575 रुपये में, ठीक है, और उस पर कितना लो, अ, प्रॉफिट हुआ 15% का, ठीक है ना। तो हमें इसका कॉस्ट प्राइस निकालना है कि उस watch का कॉस्ट प्राइस क्या था। अब देखिए 15% प्रॉफिट का मतलब है 15 रुपये का लाभ 100 रुपये पे, ठीक है। तो उसको बेचा कितने पे था, दोनों का ऐड कीजिए 115 रुपये में, ठीक है। तो 115 रुपये में बेचा, बट एक्चुअल में कितने में बेचा है, 575 में। कैंसिल कीजिए, 1 यूनिट is equal to 5, एक यूनिट 5 के इक्वल है तो 100 यूनिट किसके इक्वल आएगा, 500 के। तो मतलब जो watch बेची है, ठीक है ना, 575 में, तो उसका कॉस्ट प्राइस कितना आ गया, 500, ठीक है। तो 15% का मतलब क्या हुआ, 75 का प्रॉफिट, 75 रुपीज़ का प्रॉफिट, ठीक है। अब सेकंड watch की बात करते हैं। सेकंड watch है जिसका कॉस्ट प्राइस हमें नहीं पता और ना ही सेलिंग प्राइस, बट ये पता है कि उसको 10% लॉस पे बेचा गया है, 10% लॉस। ओवरऑल ही neither gain nor loss. What is cost price of the second, sorry second watch, ठीक है। तो 10% लॉस पे बेचा गया है, जैसे ही 10% लॉस पे बेचा गया ना तो प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ, मतलब यहाँ से जो प्रॉफिट कमाया था वो यहाँ चला गया। तो सेकंड watch का 10% is equal to seven fifty, uh, seven five, ठीक है ना, <clears throat> यानी 75। तो 100% क्या रहेगा, 100% रहेगा 750, ठीक है। तो मतलब सेकंड जो watch है इसका जो कॉस्ट प्राइस है 750 है, क्योंकि जो प्रॉफिट और लॉस कॉस्ट प्राइस पे होते हैं, ठीक है ना। तो 75 का 10%, सेवेंटी, अ, 750 का 10% कितना रहेगा, 75। अब हमसे पूछा गया है what is the cost price of the second watch, ये आ गया 750, बट ऑप्शन में तो ऐसा नहीं है, तो यहाँ पे कुछ मिस्टेक हुई है, कॉस्ट प्राइस नहीं सेलिंग प्राइस पूछा है, ठीक है ना। तो सेलिंग प्राइस क्या रहेगा, 10% लॉस का मतलब 75 का लॉस, तो 750 में से 75 सब्ट्रैक्ट कीजिए तो से-, अ, 675, ये क्या आ गया हमारा सेलिंग प्राइस। अब वेरीफाई भी कर लेते हैं, ओवरऑल ही नाइदर गेन नोर लॉस, ये दो वो चीज़ के क्या है कॉस्ट प्राइस, तो 500 और 750 को ऐड करूँगा तो 1250, ये क्या है कॉस्ट प्राइस। सेलिंग प्राइस इनको भी जोड़ दीजिए तो आप देख सकते हो दोनों ही जगह कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस इक्वल है, मतलब ना लॉस हुआ ना गेन। तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है।